नमस्कार दोस्तों, JRB solution पर एक बार फिर आपका स्वागत है। तो दोस्तों देखते हैं हम आज आज के वीडियो में मैं आपको वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है ही, और आपको एक भारतीय नागरिक होने के नाते आपको ये जानना बेहद जरूरी है। तो दोस्तों हम चलते हैं आज के वीडियो की ओर। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। तो आइए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की ओर। प्रश्न आज का टॉपिक क्या है हमारा, देसी रियासतों का भारत में विलय। तो दोस्तों जो मैं बता दूं इसमें से कुछ फैक्ट, जो हमारा कैबिनेट मिशन बना था अंग्रेजों के टाइम पर, आंतरिक मंत्रिमंडल संविधान को बनाने के लिए, जब अंग्रेजों ने कहा कि आप अपना मंत्रिमंडल यानी अपना संविधान बना लीजिए, अपने रूल्स बना लीजिए, हम भारत छोड़ के जाने वाले हैं, तो एक मंत्रिमंडल आंतरिक मंत्रिमंडल बना। कैबिनेट मिशन आया था 1945 में, और फिर इस मिशन के प्रस्ताव पर 2 सितंबर 1946 को आंतरिक मंत्रिमंडल बना था। भारत का जो अंतरिम मंत्रिमंडल था वो बना था। तो दोस्तों चलते उसमें क्या किया था, उसमें जो देसी रियासतें थी उनको कैसे विलय हुआ। तो दोस्तों चलते फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि रियासती रियासती मंत्रालय का नेतृत्व किसने किया। तो इसका क्वेश्चन क्या हो जाएगा दोस्तों, इसको आप एमसीक्यू के माध्यम से भी लगा सकते हो। तो I hope दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। जो सरदार पटेल थे, हम सभी जानते हैं कि इन्होंने पाँच सौ बासठ रियासतों जो देसी रियासतें थी उनको एकजुट करने पे, अखंड भारत बनाने में एक अहम भूमिका अदा की है भारत में। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और दोस्तों इसमें कुछ हीरालाल जे कानिया जी जो हैं, ये हमारा सुप्रीम कोर्ट के पहले चीफ सीजेआई हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो सर और दोस्तों सेकंड है कि बल बलदेव सिंह जी जो है ये पहले रक्षा मंत्री हैं, और सी राजगोपालाचारी जी ये पहले शिक्षा मंत्री हैं। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। सरदार सेकंड क्वेश्चन है, सरदार पटेल के नेतृत्व में कौन सा मंत्रालय बनाया गया। तो दोस्तों इनके नेतृत्व में कौन सा मंत्रालय बनाया गया था, इनके नेतृत्व में बनाया गया था दोस्तों रियासती मंत्रालय। थर्ड नंबर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है, कौन सा मंत्रालय किसके नेतृत्व में बनाया गया। तो दोस्तों सरदार पटेल जी के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था।
और सी एच भाभा railway मंत्रालय। तो ये तो हम गलत कहेंगे क्योंकि सी एच भाभा ये मंत्रालय नहीं बनाया गया था, बलदेव सिंह रक्षा मंत्रालय। तो दोस्तों एक जो फर्स्ट आंसर आ जाएगा वो थर्ड आंसर आ जाएगा, यानी हमारा आंसर हो जाएगा फोर, क्योंकि ये दोनों सही है, फर्स्ट और थर्ड। क्योंकि सरदार पटेल जी के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था और बलदेव सिंह जी के नेतृत्व में रक्षा मंत्रालय बनाया गया था। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन है, कौन सी रियासत का विलय जनमत संग्रह के आधार पर किया गया? तो दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा जूनागढ़ रियासत का। जो जूनागढ़ रियासत थी ये अभी राजस्थान में पड़ती है, तो इसका जो विलय किया गया था भारत में, ये जनमत यानी मतगणना के साथ, मतगणना के आधार पर किया गया था। तो दोस्तों इस पे ऐसा भी आप याद रखना कि मतगणना के आधार पर जो विलय किया गया था जिस रियासत का, वो जूनागढ़ रियासत है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हैदराबाद की रियासत का विलय किस आधार पर किया गया? तो दोस्तों ये जो एक पहली रियासत थी जिस पर पुलिस कार्रवाई द्वारा विलय किया गया था। तो दोस्तों इसमें जब सरदार पटेल जी ने हैदराबाद के जो राजा थे, नवाब थे यहाँ के, उनसे जब बोला तो वो नहीं माने भारत में विलय के लिए, तो फिर आ, सरदार पटेल जी ने पुलिस कार्रवाई कर दी। उसके बाद ये हैदराबाद रियासत थी जो, इसका विलय भारत में हो गया। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूनागढ़ रियासत का विलय किस आधार किस आधार और किसके द्वारा किया गया? दोस्तों घुमा फिरा के क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर आ जाएगा जन्म संग्रह सरदार पटेल जी, क्योंकि इसके प्रमुख कौन थे, मंत्रिमंडल किसके नेतृत्व में मनाया गया था, सरदार पटेल जी के। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, जनमत संग्रह सरदार पटेल जी। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विलय पत्र पर हस्ताक्षर द्वारा भारत में मिलाई गई रियासत कौन सी थी? तो दोस्तों हम सभी जानते हैं कि दो धारा 370 बनी है, ये जम्मू कश्मीर के लिए बनी थी और अभी तो हटा दी गई है। तो दोस्तों जो जम्मू कश्मीर है एक ऐसी यूनिट है, राज्य था जो हमारे विलय पत्र पे, जो विलय पत्र था इनका 370 का, और भी इनका कुछ कानून था उसमें बहुत सारे प्रावधान थे, उसके बारे में आपको वीडियो एक अलग से बनाऊंगा दोस्तों। तो इसमें इन्होंने एक विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा बनाई गई थी। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पुलिस कार्यवाही द्वारा कौन सी रियासत का विलय किया गया? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद। मैंने अभी आपको पहले बताया था कि हैदराबाद रियासत का विलय किस किस आधार पर किया गया, तो जो पुलिस कार्रवाई है इस आधार पर किया गया था। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कहता है कि जम्मू कश्मीर रियासत का विलय किस आधार पर किया गया? तो दोस्तों हमें, हमने अभी पहले भी पढ़ा था इसका, क्योंकि एक घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो I hope दोस्तों मैं उसी प्रकार से करवा रहा हूं। तो इसका सही आंसर जाएगा विलय पत्र पर हस्ताक्षर द्वारा। तो दोस्तों वीडियो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। मैं दोस्तों इसलिए एक क्वेश्चन लेके आया हूं क्योंकि अभी हाल ही में धारा 370, जो धारा 370, सॉरी 370 जो जम्मू कश्मीर से हटाया गया है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये सारे क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है, आपके 2 से 3 नंबर के भी आ सकते हैं। तो दोस्तों thank you, thank you for the watch. आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you, thank you for the watch.